सीन स्टार्ट होता है हुआशिया के शहर से, जहां पांडा और वो एंशिएंट सी क्रिएचर आपस में लड़ रहे थे। बैटल जिसमें लग रहा था कि पांडा अपर हैंड पा चुका है, क्योंकि पांडा अपने सीक्रेट मूव को यूज करने लगा था। अपने सबसे powerful attack crimson lotus solar flare spear को उस एंशिएंट सी क्रिएचर पे अनलीश करने लगा था। सब लोग सोचने लगे थे कि पांडा अब जीतने वाला है, आखिरकार कोई तो उस एंशिएंट सी क्रिएचर को हराने वाला है। पर नियति को तो कुछ और ही मंजूर था, जो उसके भाग्य में लिखा था वो भला कैसे बदल सकता था। जैसे ही panda crimson lotus solar flare spear को एक्टिवेट करके उस एंशिएंट सी क्रिएचर पे बार बार बरसता है, पैंडा उस एंशिएंट सी क्रिएचर को छल्ली कर देता है, उसके मुंह से खून की उल्टी निकाल देता है। वो तो उस एंशिएंट सी क्रिएचर को बार बार धमकाने भी लगता है कि वो वहाँ उसके हाथों मरने के लिए ही आया है, उसके लिए यही अच्छा होता कि वो समंदर के अंदर ही रहता, इंसानों के शहर से दूर ही रहता। माहौल ऐसा बन गया था कि सब लोग पैंडा को चीयर करने लगे थे, वो जीतने वाला है बोल के गुरूर करने लगे थे। और वो ऐसा सोचे भी क्यों ना, क्योंकि बैटल को देख के तो यही लग रहा था कि वो एंशिएंट सी क्रिएचर अब लड़ नहीं पाएगा। पर उनको कहाँ पता था कि बैटल अभी खत्म नहीं हुआ है। उनके भरोसे को आग देख के पैंडा एक एक्सप्लोजन करता है, एक ऐसा एक्सप्लोजन जिससे आधी हुआशिया शहर तबाह हो जाता है। पर फिर भी न्यूज रिपोर्टर और उसके कैमरामैन को कुछ नहीं होता है, वो अब भी लाइव ब्रॉडकास्ट कर ही रहे होते हैं। थोड़ी देर के लिए सन्नाटा छा जाता है, सबका दिल जोर जोर से धड़कने लगता है। सब लोग अपनी उम्मीद पांडा पे ही लगाए होते हैं। जैसे ही एक्सप्लोजन का इम्पैक्ट शांत होता है और कैमरे पे व्यू आने लगती है, ब्रॉडकास्ट होते व्यू को देख के सबका दिल बैठ जाता है। चारों तरफ हॉरर फैलने लगती है। कैमरा पे दिख रहा होता है कि पैंडा के एक्सप्लोजन से उस एंशिएंट सी क्रिएचर को कुछ नहीं हुआ होता है। उल्टा वो एंशिएंट सी क्रिएचर पैंडा को लाचार करके उसे अपने जिगेंटिक टेंटेकल में जकड़ लिया होता है। वो एंशिएंट सी क्रिएचर वहीं पे नहीं रुकता, वो तो पैंडा को बार बार जमीन पे पटकने लगता है। सीन वाकई बहुत हॉरिफाइंग था। ह्यूमंस का होप धीरे धीरे बुझने लगा था। कुछ व्यूअर्स तो इमोशनल होके रोने भी लगे थे, या फिर पता नहीं इमोशनल ना होके वो डर के मारे रोने लगे थे। बैटलफील्ड में पैंडा के बहुत सारी हड्डियां टूट चुकी थी, वो तो ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था, पर फिर भी वो बैटलफील्ड को छोड़ के जा नहीं रहा था। ऐसी हालत में भी वो चीखने लगता है। वो चीख दर्द के मारे नहीं बल्कि इमोशन के मारे निकल रहा होता है। पांडा एक ही नाम को बार बार चिल्ला रहा होता है और उस इंसान को बचाने के लिए पैंडा मरते दम तक लड़ने के लिए तैयार हो चुका होता है। यहाँ हमें पता चलता है कि पांडा का बेस्ट फ्रेंड साओ आई होती है, जो अंडरग्राउंड बंकर में छिपके अनफोल्ड होते सिनेरियो को देख रही होती है। इमोशनल होके वो तो फुट फुट के रो भी रही होती है। वो बाहर जाके पैंडा का मदद करना चाहती थी पर बाहर जा नहीं पा रही थी। वैसे उसको कोई बांध के नहीं रखा था, पर साओ आई अगर बाहर चली जाए तो इजीली मारी जा सकती थी, इसीलिए उसके सुपीरियर्स उसको बाहर जाने नहीं दे रहे थे। एक तरीके से वो उसके भले के बारे में ही सोच रहे थे।
दूसरी तरफ पांडा अधमरी हालत में भी उस एंशिएंट सी क्रिएचर से फिर से भिड़ने लगता है, पर इससे पहले कि वो कुछ कर पाए उस एंशिएंट सी क्रिएचर के जाल में वो फंस जाता है। सीन शिफ्ट होता है जियू के पास, जिसके पास साउकिंग आई होती है। वैसे वो पैंडा के बारे में इंफॉर्मेशन लेके आई होती है। इंफॉर्मेशन के हिसाब से पैंडा हुआशिया शहर में ही पला बढ़ा था। उसको कुल मिला के नौ लोग संभालते थे और साओ आई उन्हीं में से एक थी। उन नौ लोगों के बारे में साओ किंग इंफॉर्मेशन भी लेके आई थी। उन नौ लोगों में से कोई भी अभी तक हुआशिया शहर को छोड़ के नहीं गया था, ना ही उनका नेम मरने वालों की लिस्ट में था। मतलब अभी तक वो लोग हुआशिया शहर में ही कहीं पे छिपे थे और शायद इसीलिए पैंडा अपने जान को दाव पे लगा के उस एंशिएंट सी क्रिएचर से ऐसे लड़ रहा था। साओकिंग और जियो के बातों से हमें ये भी पता चलता है कि वो लोग जल्दी से जल्दी हुआशिया शहर में पहुंचना चाहते थे, पर उनको पहुंचते पहुंचते एक महीने का टाइम लग जाएगा। वहीं फेडरेशन भी पैंडा के बारे में डिस्कस कर रहा था। जियो की तरह वो भी पैंडा के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर कर रहा था। उनके जासूसों से हमें ये इंफॉर्मेशन पता चलता है कि पैंडा आयरन कॉप्स का हिस्सा नहीं है। वो उनकी तरह दिखता जरूर है, पर आयरन कॉप्स में शामिल होने से पहले जू से भागा हुआ वो एक अनटेम्ड पांडा है। अच्छा व्यूअर्स, ये बताओ तो आयरन कॉप्स का जिक्र पहले कौन से एपिसोड में हुआ था? फेडरेशन का हेड सोच में पड़ गया था कि पांडा भला उनकी मदद क्यों कर रहा है, पर फिलहाल के लिए तो पांडा हार चुका है, इसलिए हुआशिया शहर के सिटीजन्स को बचाने का जिम्मा अब फेडरेशन के ऊपर आ चुका है। फेडरेशन के आयरन कॉप्स तो हुआशिया शहर के अंदर नहीं जा सकते थे, क्योंकि शहर के अंदर जाने का रास्ता वो एंशिएंट सी क्रिएचर ब्लॉक कर चुका था। वो हुआशिया शहर पे एयरप्लेन्स और हेलीकॉप्टर से भी नहीं जा सकते थे, क्योंकि उनको वो ancient sea creature easily detect कर सकता था और रास्ते में ही उनको मार सकता था। उनकी उम्मीद अब ड्रैगन कॉर्प्स पे था। फेडरेशन के ड्रैगन कॉर्प्स वही सुपर ह्यूमन थे जो सेलेस्टियल फ्लावर को लाने के लिए डिप्लॉय हुए थे और डिमोनिक बुल को जोरदार टक्कर दिए थे। वैसे वो यूनिट तो मारा गया था, पर फेडरेशन के पास ड्रैगन कॉर्प्स का, ड्रैगन कॉर्प्स की यूनिट्स का कोई कमी नहीं था। पर यहाँ भी एक प्रॉब्लम आ रहा था। ड्रैगन कॉर्प्स के पावरफुल यूनिट्स को गैदर होते होते और हुआशिया शहर तक पहुंचते पहुंचते एक महीने का टाइम लगने वाला था। प्रॉब्लम जियू और फेडरेशन के लिए एक ही था, इसीलिए फेडरेशन का हेड और जियू पहली बार एक ही चीज को बोलते हैं कि उनको रिजल्ट दस दिन के अंदर ही चाहिए। वो लोग हमला सामने से ही करेंगे, पैंडा के साथ साथ दूसरे रेफ्यूजीज को भी वो बचाएंगे। सीन शिफ्ट होता है हुआशिया के शहर में, जहां भूकंप आ रहा था और ये भूकंप वो एंशिएंट सी क्रिएचर ला रहा था। वो एंशिएंट सी क्रिएचर अब अर्थ मैनिपुलेशन स्किल सीख चुका था। धीरे धीरे वो इम्प्रूव हो रहा था। अचानक वो एंशिएंट सी क्रिएचर गर्जन देने लगता है और ग्रीन स्लाइमी चीजों को अपने मुंह से निकालने लगता है। वो स्लाइमी लिक्विड धीरे धीरे मॉन्स्ट्रस फॉर्म लेने लगते हैं, ड्रैगनिक डीमोनिक चीजों में तब्दील होने लगते हैं और देखते ही देखते उस एंशिएंट सी क्रिएचर की एक आर्मी उठ खड़ी होती है। वहीं वो एंशिएंट सी क्रिएचर अपने आप को एक ककून में लपेट लेता है। बटरफ्लाई के कैटरपिलर की तरह वो इवोल्यूशन के स्टेज में अपना पैर रख लेता है, जहां एक तरफ पूरे हुआशिया शहर में मॉन्स्ट्रस बीस्ट अपना आतंक मचाने लगते हैं, हुआशिया शहर को लिविंग हेल में ट्रांसफॉर्म करने लगते हैं, अपने मास्टर के नेस्ट को प्रोटेक्ट करने लगते हैं। वहीं फेडरेशन उस एंशिएंट सी क्रिएचर पे फिर से रिसर्च करने लगता है और रिसर्च के हिसाब से फेडरेशन उस एंशिएंट सी क्रिएचर को एक नाम भी देता है। फेडरेशन उस एंशिएंट।
सी क्रिएचर को ऑस्ट्रेलिया बोल के नाम देता है, क्योंकि वो ऑस्ट्रेलिया से ही पैदा हुआ था। पहली बार फेडरेशन और जियो एक ही साइड से कुछ करने वाले थे, फुल फोर्स के साथ उस एंशिएंट सी क्रिएचर से लड़ने वाले थे। क्योंकि वो दोनों एक ही साइड से लड़ने वाले थे, तो क्या वो दोनों एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करने वाले थे या एक दूसरे के काम में वो टांग अड़ाने वाले थे, ये तो फ्यूचर ही बताएगा। वहीं वो एंशिएंट सी क्रिएचर भी इवॉल्व होने वाला था, एक न्यू क्रिएचर में ट्रांसफॉर्म होने वाला था। क्या पता वो क्रिएचर ट्रांसफॉर्मेशन के बाद हमें गॉडजिला फिल्म के मोनार्क याद दिला दे।